समाजवादी पार्टी के विधायक Mohammad hasan rumi हमारे साथ हैं। रूमी जी, आज की बैठक में क्या रहा?
देखिए, आज की बैठक में नेता विरोधी दल के चयन के लिए हम सबको बुलाया गया था। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को हम लोगों ने, सब लोगों ने नेता विरोधी दल के चयन के रूप में उनका नाम प्रस्तावित किया, जो सारे विधायकों ने बल्कि पूरी ऊर्जा के साथ उनके नाम पे मोहर लगाई। और आज हम लोगों ने ये ऐसा एहसास किया कि भले वो मुख्यमंत्री की हैसियत से प्रदेश के बड़े पटल में नहीं होंगे, लेकिन नेता विरोधी दल की हैसियत से जब वो प्रदेश के पटल पे होंगे तो योगी जी की छक्के छुड़ाने में हम सारे विधायक एक साथ उनकी जो जन विरोधी नीतियाँ होंगी उसका विरोध करेंगे। लो-, जो लोकतांत्रिक तरीका है, जो संवैधानिक तरीका है, सदन से लेकर सड़क तक समाजवादी पार्टी के सारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में पहले दिन से, क्योंकि अब हम उन लोग को एक दिन का भी वक्त नहीं देंगे, क्योंकि उनका पार्ट टू है, लगातार कंटिन्यू है। उन्होंने अपने संकल्प पत्र में जो भी झूठ बोला उनको हम याद दिलाएंगे, सदन में, सदन में भी याद दिलाएंगे, सड़क पे भी याद दिलाएंगे। इसलिए आज हम लोग सारे नेता पूरी ऊर्जा, पूरे विश्वास और पूरे मनोयोग के साथ आज हम अपने नेता को हम लोग वहाँ से चुनकर आए और सदन में अट्ठाईस तारीख को शपथ के बाद से जब भी शत-, सदन शुरू होगा, जनहित के काम का सु-, को जो लोकतांत्रिक तरीका है उसको हम लोग उसका स्वागत भी करेंगे और जन विरोधी जो भी मुद्दे होंगे उसको हम सदन से सड़क तक आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में मजबूती से लड़ेंगे।
अ, पिछली बार, अ, विधायक कम थे, अब की बार ज़्यादा हैं। पिछली बार akhilesh yadav खुद भी, अ, सदन के, अ, नेता नहीं थे, नेता प्रतिपक्ष नहीं थे, तो अब की बार कुछ खास होने वाला है सदन में, उत्साह ज़्यादा है।
देखिए, मैंने आपसे पहले कहा कि आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी मुख्यमंत्री की हैसियत से पिछली बार बिना विधानसभा के सदस्य की हैसियत से, विधान परिषद के सदस्य की हैसियत से मुख्यमंत्री थे। वर्तमान में उत्तर प्रदेश की करहल सीट से उन्होंने जिस तरीके से चुनाव जीता और करहल सीट के मतदाताओं और उत्तर प्रदेश के वो सारे मतदाताओं को उन्होंने उनका कम से कम मनोबल बढ़ाया जिन्होंने उनको मुख्यमंत्री की हैसियत से वोट देने, देने के लिए उनको वोट दिया था। चूँकि अब वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए और उन सभी मतदाताओं के उस वोट का और उनके आदेश को स्वीकार करते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उत्तर प्रदेश में सदन के सदन में बैठना उचित समझा। मैं तो ये भी कह सकता हूँ कि वो तीन करोड़ से भी ज़्यादा मतदाताओं के, के सम्मान को और उनके विश्वास को, उनके भरोसे को उन्होंने उसका स्वागत किया और उत्तर प्रदेश के सदन में वो बैठेंगे, हम सबका नेतृत्व करेंगे। इसलिए उत्तर प्रदेश के सदन में पहली बार विधानसभा के सदस्य की हैसियत से आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बैठने जा रहे हैं। ये हम सबके लिए बड़े गौरव की बात है।
तो आप लोगों ने मुद्दे कौन-कौन से तैयार किए हैं?
हम लोगों ने महंगाई, बेरोजगारी, जो हमारे पुराने मुद्दे थे, किसान, किसान के मुद्दे, जितने भी किसान से, महंगाई से, बेरोजगारी से रिलेटेड जनता से जुड़े जो मुद्दे हैं, हम उन मुद्दों पर काम करेंगे, उन मुद्दों पर बात करेंगे। दो हज़ार चौबीस के लिए हम लोग अस्सी सीटों के, के बारे में उसका मंथन करेंगे कि हम, हम अभी वर्तमान विधानसभा चुनाव में अब हर शहर में कितना वोट पाएँ, कौन सी सीट जीत सकते हैं। तो अभी हम लोग ने एक एट ए ग्लांस जो भी रफ अध्ययन किया उसमें चौबीस पच्चीस सीटों पे हम पहली लड़ाई में हैं। उसको हम लोग सत्तर अस्सी की लड़ाई पे ले जाने के लिए अपनी सारी ताकत लगाएंगे विधानसभा सत्र के माध्यम से।
बहुत शुक्रिया Mohammad hasan rumi हमारे साथ थे और उनका कहना है कि ये जो सदन शुरू होगा, इस सदन में जनता के मुद्दों को लेकर सदन से सड़क तक लड़ाई करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि 2024 की तैयारी, यानी सदन में अभी से जब पहला सदन होगा तब से समाजवादी पार्टी 2024 की तैयारी शुरू कर देगी। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।